Africa के सबसे आकर्षक और खतरनाक प्राणियों में से एक दरियाई घोड़े की खोज के सफर में आपका स्वागत है। आश्चर्यचकित होने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि हम इन majestic अर्ध-जलीय मैमल्स के बारे में दस आश्चर्यजनक तथ्य उजागर करेंगे जो आपको आश्चर्यचकित कर देंगे। लेकिन सबसे पहले, क्या आप जानते हैं कि उनके शांत स्वभाव के बावजूद दरियाई घोड़े को शेरों और मगरमच्छों से भी अधिक खतरनाक माना जाता है? ये विशाल प्राणी उल्लेखनीय आक्रामकता के साथ अपने बच्चों की रक्षा करने के लिए जाने जाते हैं, जिससे वे एक ताकतवर ताकत बन जाते हैं। दरियाई घोड़े पानी के भीतर अपनी आंखों, कानों और नाक की रक्षा करने का अनोखा तरीका अपनाते हैं। उनके पास जलीय क्षेत्रों में भ्रमण करते समय पानी को बाहर रखने के लिए इन महत्वपूर्ण छिद्रों को बंद करने की असाधारण क्षमता होती है। यह एक आकर्षक अनुकूलन है जो उनकी अर्ध-जलीय जीवनशैली में उनके अस्तित्व को सुनिश्चित करता है। लेकिन ये तो बस शुरुआत है। इस मनोरम यात्रा के दौरान हम दरियाई घोड़े के व्यवहार, उनकी सामाजिक गतिशीलता और कैसे वे अपने पारिस्थितिकी तंत्र को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ऐसे उनके अधिक दिलचस्प पहलुओं को उजागर करेंगे। इसलिए यदि आप इन शानदार प्राणियों की दुनिया में जाने के लिए तैयार हो तो सब्सक्राइब बटन दबाएं और इस विस्मयकारी सफर में हमारे साथ शामिल हो जाइए। और याद रखें, आपका समर्थन हमें आगे बढ़ाता है, इसलिए इस वीडियो को लाइक, कमेंट और साथ ही वन्यजीव प्रेमियों के साथ शेयर करना न भूलें। फैक्ट नंबर एक, दरियाई घोड़े को Africa में सबसे खतरनाक जानवरों में से एक माना जाता है, यहाँ तक कि शेर और मगरमच्छ से भी ज्यादा। अपने बड़े आकार और प्रतीत होने वाली विनम्र उपस्थिति के बावजूद ये जीव बेहद आक्रामक और क्षेत्रीय माने जाते हैं, खासकर जब अपने बच्चों की रक्षा करने की बात आती है। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़े को नावों और यहाँ तक कि अपने क्षेत्र के बहुत करीब जाने वाले मनुष्यों पर भी हमला करने के लिए जाना जाता है? वास्तव में यह अनुमान लगाया गया है कि Africa में हिप्पो के हमलों के परिणामस्वरूप हर साल कई सौ मौतें होती हैं। फैक्ट नंबर दो, हालांकि दरियाई घोड़े को अक्सर पानी से जोड़ा जाता है, लेकिन वास्तव में वे अर्धजलीय जानवर हैं। वे अपना अधिकांश समय नदियों और झीलों में बिताते हैं, लेकिन वे घास और अन्य वनस्पतियों को चरने के लिए जमीन पर भी उतरते हैं। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़ा पानी के अंदर पांच मिनट तक अपनी सांस रोक सकता है? वे उत्कृष्ट तैराक भी हैं, अपने शक्तिशाली पैरों का उपयोग करके नीचे से धक्का देकर पानी में तेजी से आगे बढ़ने में सक्षम हैं।
फैक्ट नंबर तीन, दरियाई घोड़ा दुनिया के सबसे बड़े भूमि स्तनधारियों में से एक है, जिसके वयस्क नर का वजन चार हज़ार पाँच सौ किलोग्राम तक होता है। हालांकि अपने आकार के बावजूद वे जमीन पर आश्चर्यजनक रूप से तेज होते हैं, तीस किलोमीटर घंटा तक की गति तक पहुंचने में सक्षम होते हैं। क्या आप जानते हैं कि एक दरियाई घोड़ा एक ओलंपिक धावक से भी तेज दौड़ सकता है? उनके छोटे पैर और भारी शरीर को देखकर शायद ऐसा न लगे कि वे गति के लिए बने हैं, लेकिन वे अविश्वसनीय रूप से फुर्तीले हैं और आसानी से एक इंसान से आगे निकल सकते हैं। फैक्ट नंबर चार, दरियाई घोड़ा अपने अविश्वसनीय रूप से मजबूत जबड़ों के लिए जाना जाता है, जो मोटी शाखाओं को काटने और यहां तक कि मगरमच्छ की खोपड़ी को कुचलने में सक्षम है। दरअसल उनके दांतों की लंबाई पचास सेंटीमीटर तक हो सकती है और वे लगातार उन्हें पीस पीस कर तेज करते रहते हैं। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़े के पास पानी के अंदर रहने पर अपनी आंखों और कानों की सुरक्षा करने का एक अनोखा तरीका होता है? वे पानी को बाहर रखने के लिए अपने नाक और कान बंद कर सकते हैं और उनकी आंखों में एक विशेष झिल्ली होती है जो उन्हें पानी में डूबे रहने पर भी स्पष्ट रूप से देखने की क्षमता प्रदान करती है। फैक्ट नंबर पाँच, दरियाई घोड़े एक सामाजिक जानवर हैं जो समूह में रहते हैं। इन समूहों का नेतृत्व एक प्रमुख दरियाई घोड़े द्वारा किया जाता है, जो क्षेत्र की रक्षा करने के लिए जिम्मेदार होता है। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़े घुरघुराहट, खर्राटे और अन्य स्वरों की श्रृंखला के माध्यम से एक दूसरे के साथ संवाद करते हैं? वे अपने इरादों का संकेत देने और समूह के भीतर प्रभुत्व स्थापित करने के लिए जम्हाई लेना और कान फड़फड़ाना जैसी शारीरिक भाषा का भी उपयोग करते हैं। फैक्ट नंबर छह, दरियाई घोड़े शाकाहारी होते हैं और वे हर दिन भारी मात्रा में एक सौ पचास पाउंड तक वनस्पति घास खाते हैं। वे घास और नरकट जैसी कठोर पौधों की टहनियों को पीसने के लिए अपने बड़े, सपाट दांतों का उपयोग करते हैं। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़ा अपने अद्वितीय पाचन तंत्र की बदौलत कठोर पौधों की टहनियों को पचाने में सक्षम है? उनके पास चार कक्षीय पेट होता है जो उन्हें सेलुलोज को तोड़ने की क्षमता देता है।
फैक्ट नंबर सात, आक्रामक जानवरों के रूप में अपनी प्रतिष्ठा के बावजूद दरियाई घोड़े वास्तव में काफी सामाजिक होते हैं और अक्सर अपने समूह के अन्य सदस्यों के साथ घनिष्ठ संबंध बनाते हैं। उन्हें एक दूसरे को संवारते, खेलते और यहां तक कि एक दूसरे की पीठ पर सिर रखकर सोते हुए भी देखा गया है। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़े के पास भी अपने क्षेत्र को चिन्हित करने का एक अनोखा तरीका होता है? वे अपनी गंध फैलाने के लिए अपनी पूंछ का उपयोग करते हैं, जो उनकी त्वचा ग्रंथियों द्वारा उत्पादित पसीने और तेल का मिश्रण है। ऐसा करके वे क्षेत्र के अन्य दरियाई घोड़ों को अपनी उपस्थिति के बारे में बता सकते हैं। फैक्ट नंबर आठ, दरियाई घोड़े पारिस्थितिकी तंत्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि वे अपने आसपास के परिदृश्य को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वनस्पति को चरकर और जमीन को रौंदकर वे ऐसे रास्ते बनाते हैं जो अन्य जानवरों को परिदृश्य में अधिक आसानी से जाने की अनुमति देते हैं। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़े उन नदियों और झीलों में पानी की गुणवत्ता बनाए रखने में भी मदद करते हैं जहां वे रहते हैं? जैसे ही वे पानी में आगे बढ़ते हैं, वे तलछट और अन्य मलबे को हिलाते हैं, जो पानी को ऑक्सीजन देने और मछली और अन्य जलीय जीवों के लिए एक स्वस्थ आवास बनाने में मदद कर सकता है। फैक्ट नंबर नौ, दरियाई घोड़े के पास गर्म मौसम में ठंडक पाने का एक अनोखा तरीका होता है। वे अपनी त्वचा की ग्रंथियों से blood sweat नामक पदार्थ स्रावित करते हैं, जो प्राकृतिक सनस्क्रीन के रूप में कार्य करता है और उनके शरीर के तापमान को नियंत्रित करने में भी मदद करता है। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़ा भी पानी में बहुत समय बिताकर ठंडा रहने में सक्षम होता है? उनकी मोटी त्वचा नमी बनाए रखने में सक्षम है, जो उन्हें सबसे गर्म दिनों में भी ठंडा रखने में मदद करती है। फैक्ट नंबर दस, दरियाई घोड़े का एक आकर्षक विकासवादी इतिहास है। ऐसा माना जाता है कि वे भूमि पर रहने वाले स्तनधारियों के एक समूह से विकसित हुए हैं जो लगभग साठ मिलियन वर्ष पहले रहते थे, और उनके सबसे करीबी जीवित रिश्तेदार वास्तव में व्हेल और डॉल्फिन हैं। क्या आप जानते हैं कि दरियाई घोड़े में व्हेल और डॉल्फिन जैसी कई प्रमुख विशेषताएं होती हैं, जैसे उनका सुव्यवस्थित शरीर और लंबे समय तक पानी के भीतर अपनी सांस रोकने की उनकी क्षमता?
वैज्ञानिकों का मानना है कि ये समानताएं अभिसरण विकास का परिणाम है, जो तब होता है जब जानवरों के दो असंबंधित समूह समान पर्यावरणीय दबावों के जवाब में समान लक्षण विकसित करते हैं। यदि आपको हमारा यह वीडियो जानकारीपूर्ण लगा तो इसे लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आपको सबसे दिलचस्प तथ्य कौन सा लगा? हमें नीचे कमेंट में बताएं। और हमेशा की तरह अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन पर क्लिक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको हमारे आगे आने वाले और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग कंटेंट के बारे में सबसे पहले पता चल सके। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट factober डॉट कॉम को विजिट करें।